Hey everyone, welcome to my channel. तो ये है क्लास फाइव की साइंस का टेस्ट पेपर जो कि मैंने अपनी बेटी के लिए प्रिपेयर किया था। इसमें मैंने दो चैप्टर्स कवर किए थे, प्लांट रिप्रोडक्शन और foodhealthanddiseases, क्योंकि यही दो चैप्टर्स उसके आ रहे हैं। तो मैंने ये जो क्वेश्चन पेपर बनाया था ये काफ़ी लेंदी क्वेश्चन पेपर है, ठीक है, और काफ़ी मैंने कोशिश की थी कि मैं मोस्ट ऑफ द क्वेश्चंस इसमें कवर अप कर लूँ। तो डिफाइन द फॉलोइंग में मैंने कुछ इस तरीके से क्वेश्चंस दिए थे, ये दोनों चैप्टर के हैं। Reproduction, flowering plants, monocots, seed germination, seed dispersal, agriculture, shoot, proteins, germs, deficiency diseases, nutrients, vaccination, seed coat, cotyledons, dicots, seedling, eye of a potato, non flowering plants, irrigation, pesticides, vitamins and minerals, communicable diseases, immunity and balance diet. अब आप यहाँ पर भी देख सकते हैं काफ़ी जगह पर क्रॉस लगा हुआ है, that means इस, ये मेरी बेटी को नहीं आते थे। अब मैंने जो ये क्वेश्चंस दिए थे ये मैंने बुक और उसकी जो नोटबुक में टीचर ने करवाए हुए थे क्वेश्चंस उसमें से कवर अप करके दिए थे। जो हम, हम क्या करते हैं बेसिकली, हमारे बच्चे क्या करते हैं, जो टीचर करवाता है ना सिर्फ वो याद करते हैं, जिसकी वजह से वो पेपर में फुल मार्क्स गेन नहीं कर पाते। तो ये जो मैंने काफ़ी सारे इनको क्वेश्चंस दिए हैं ना, ये बुक में से चैप्टर में से गिवन है, ठीक है। तो आपको क्या करना है, बच्चे को चैप्टर भी याद कराना है, नोट्स प्रिपेयर करके देने हैं और वो आपको बच्चे को याद कराना है। तो यहाँ पर मुझे अपनी बेटी की कमी नजर आई, ठीक है। उसके बाद मैंने उसको समझाया कि कैसे क्या करना है, कौन सी डेफिनेशन कैसे आएगी, कहाँ से आपको क्या याद करना है। बस आपको स्कूल का जो मैम ने कराया that is not enough, क्योंकि आप अब फिफ्थ क्लास में आ गए हो। तो फिर उन्होंने ये सब कवर अप किया, that means उन्होंने ये सब याद किया। Then मैंने क्वेश्चंस भी कुछ इसी तरीके से दिए हैं। Why does our body need protein rich food? How vaccine helps our body to resist diseases? Explain. ये मैंने क्वेश्चंस जो हैं मैंने बुक में से बनाए हैं, जो चैप्टर के बीच में से मैंने क्वेश्चंस बनाए हैं। Write down some steps to prevent from malaria and dengue. Explain the process of germination of a seed with a labelled diagram. What kind of seeds do not germinate? Draw the mind map of reproductioninplants. So mind map का मतलब होता है, मतलब जो कंप्लीट चैप्टर है उसको एक फ्लो चार्ट के थ्रू समझाना। What are the steps farmers take to grow crops? Now name the carriers of the following communicable diseases. तो कोविड नाइन्टीन, कॉलरा, टाइफॉइड, मलेरिया, रिंगवॉर्म। तो यहाँ पर उनके कैरियर्स के नाम लिखने थे। Then name the communicable diseases which are spread through the following agents. अब यहाँ पर एजेंट्स के नाम गिवन थे, diseases के नाम बनाने थे, जैसे कि एयर के थ्रू कौन सा होता है, वाटर फूड, वाटर या फूड के थ्रू कौन सा होता है, direct contact with infected person से क्या होता है, देन इंसेक्ट से क्या होता है। Then correct the underline word, goitre caused by the deficiency of. तो गॉइटर कैसे होता है? आयोडीन की कमी से होता है, विटामिन सी की कमी से नहीं होता है। तो यहाँ पर सेंटेंस को फिर से दोबारा लिखना है या फिर जो अंडरलाइन वर्ड है उसका आंसर लिखना है, ठीक है। So nutrient is an oral drop और infection that contains weak and dead germs of a certain diseases, नहीं, वो वैक्सीन होता है। So malaria and dengue spread through the air, so mosquito bite के थ्रू क्या होता है? मलेरिया और डेंगी आपको होता है। So name the following the chemicals use to kill insects that damage crops, तो उनको क्या कहते हैं? पेस्टिसाइड्स। हमेशा याद रखिएगा फर्स्ट वर्ड क्या होता है? कैपिटल होता है, वरना टीचर आपका यहाँ पर मार्क्स कट कर लेगी, ठीक है। तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। Now father of green revolution in India doctor M S Swaminathan. यहाँ पर उन्होंने क्या गलती करी है, ये एम और कैपिटल एम लिखने के बाद स्मॉल एस बना दिया, जो काफ़ी बच्चे भी करते होंगे। तो आपको बताना है कि एम और एस दोनों कैपिटल आएंगे। Large dry rooms where dry grains are stored, that is granaries. The wild plants that grow in the field, that is weeds. The crops that are grown from November to April, that is, वो आप अपने आप लिखिए, मैं अभी यहाँ पे आंसर्स चेक नहीं कर रही हूँ। Correct the underlined words. Rice is a dicot seed, it is monocot. Coconut is dispersed by wind. So यहाँ पर भी अंडरलाइन वर्ड्स को ही करेक्ट करना था। यहाँ पर शॉर्ट क्वेश्चन है, how do ferns reproduce? Name some non-flowering plants. What do seeds need to germinate? How do plants reproduce? A disease caused by Anopheles mosquito. The disorder caused due to an insufficient amount of nutrients in the food. Which immunization program is set up by the government of India to protect children from polio? Then, who developed the first vaccine to prevent the deadly disease of smallpox? तो इस तरीके से मैंने ये पूरा कंप्लीट चैप्टर, दो चैप्टर्स का मैंने टेस्ट पेपर बनाया था, जिसमें से काफ़ी क्वेश्चंस वो कर पाई हैं और काफ़ी क्वेश्चंस नहीं कर पाई हैं। उम्मीद करती हूँ कि ये जो टेस्ट पेपर मैंने बनाया आपके लिए हेल्पफुल रहेगा। आप भी समझ पाओगे कि स्कूल में टीचर किस तरीके से देता है, ठीक है, अ, क्योंकि जो बच्चे को लिखवाया जाता है एग्जैक्टली वही नहीं आता है। तो टीचर को, आई मीन पेरेंट्स को भी थोड़ा सा एक्स्ट्रा एफर्ट्स लगाने होते हैं, चैप्टर के बीच में से कराना होता है। So that's all from my side. If you like it please like, share and subscribe. That's all, thank you.